अगर बजट कट किया गया हाईयर एजुकेशन के अंदर 17% बजट कट किया गया लोगों का फेलोसिप बंद कर दिया गया क्या हम इसको इस्टुडेंट के पक्ष में मानेंगे जिस तरीके से पब्लिक फंडेड इंस्टिचूट को बंद कर दिया गया और अभी अगर आपको पिएजडी करनी है तो आपके पास में 15 लाख रूपिया होना चाहिए सरकार 15 लाख दी नहीं है और हमारे पास 15 लाख है नहीं मतब चाह करके भी हम पिएजडी नहीं कर सकते हैं तो इस तरीके से जो एजुकेशन को एक कॉमोडिटी बना दिया गया रिचार्ज कराईए जिसके पास जितना पैसा है उतना एजुकेटेड हो जाईए फस्ट येर का फीस है तो फस्ट येर तक जो है एजुकेट हो जाईए चोटा रिचार्ज, पूरा चार साल तक अगर आप पैसा दे सकते हैं, तो चार साल में डिग्री ले लीजिए, ये जो सिक्षा को बेचा जा रहा है, हम किस तरह का मुल्क बनाना चाहते हैं, जो सिक्षा खड़ी देगा, वो सिक्षा को बेचेगा भी, कल को वो अगर कहीं झाल को बनाना चाहिए, और हमारे टेक्स के पैसे का एक हिस्षा के उपर खड़ खड़ी होना चाहिए, इसलिए हम कहते हैं कि बज़ट का 10% बनाना चाहिए, पैसे बनाना चाहिए, इसलिए हम को लगता है, कि ये सरकार, पिछली सरकार कीतरहugenay विद्ध्यार्थियों के प में के लिए पर्दानमंत्र ावो ज़ी को दिकत नहीं है broken, क्याँ में कर दिकत नहीं मिलनेंगे है और आप यहां से नीकलेंगे नौकड़ी से पकी है आप देख लीजे जाकर, कि मुनिर्का में लोग लाइन लगाए हुए है अमेरिका जो है immigration policy को strong कर दिया, Trump को चुन लिया कहता है कि non-American को अमेरिका आने नहीं देंगे, तो लोग जो अमेरिका जाते थे आजकर मुनिर्का में फस करके रह गए है लोगों को रोजगार नहीं मिल रहा है साहब, रोजगार नहीं है सिक्षा आप जितनी लेते हैं कितनी मज़ेदार बात है हम कहते हैं कि हम जितना ही पढ़ है हम दस्मी पास हैं, हमको दस्मी के हिसाब सही नोक्री दीजिए, अगर हम PhD पास हैं तो हमको PhD के हिसाब से नोक्री दीजिए PhD करकर के हम चपरासी बनने के लिए जाएं बताइए अच्छी बात है यह समझने की बात है हम यह नहीं कहते हैं कि चपरासी का काम जरूरी नहीं है जितना जरूरी चपरासी है उतना ही जरूरी डॉक्टर भी है हम किसी भी profession को ऊपर या नीचे करके नहीं देखते हैं यह मतलब नहीं है कि हम लोग बोल रहे तो हमी महतपूर्ण है माईक बाला माईक बंद कर देगा तो कोई सुनेगा ही नहीं इसलिए माईक बाला महतपूर्ण है तो हम यह देखते हैं इस देश के अंदर जाप education policy को analyze करेंगे तो student जो पढ़ रहे हैं बहुत ही बुरे हालात में हैं जितने भी पढ़ाही करते हैं उस हिसाब से उनको नौकरी नहीं मिलती है यह हालत पहले humanities के अंदर थी अब यह इस्थिती जो है IIT के अंदर पैदा हो गई है दूसरे जो technical field हैं वहां पैदा हो गई है पहले आत्महत्याएं वह लोग करते थे जो बेचारे इतिहास owners करके किसी तरह से जिंद्गी चलाते थे अब मैं आपको बता देता हूं कि IIT करने वाले लोग भी जो corporate में पढ़ रहे हैं जो recession आएगा note बंदी के बाद दिखेग कि जल्दी अपना